नमस्कार दोस्तों, नो अबाउट investment चैनल में आपका फिर से एक बार स्वागत है। Friends, future life life fashion limited, future retail, future enterprise, ये सारा कुछ जो मतलब पूरा फ्यूचर ग्रुप है, फ्यूचर ग्रुप के साथ जो Reliance Retail का जो एक डील हुआ है, उस डील के चलते अगर आप देखें तो पहले दिन अगर आप देखें जिस दिन डील हुआ था उस दिन लगभग स्टॉक में, हर स्टॉक में यहाँ पर आपको अपर सर्किट देखने को मिला था। लेकिन अगर आप देखें तो उस डील के बाद से ही स्टॉक में जो डाउन साइड के ऊपर जो लोअर सर्किट लग रहा है वो तो मतलब लगता ही जा रहा है। तो मैं बस आपको कुछ चीज़ें यहाँ पर बताने वाला हूँ, उस उन चीज़ों को समझने के बाद अगर यहाँ पर आपको कुछ भी ठीक ठाक लगता है तो आप डिसीजन लीजिएगा, ठीक है। तो फ्यूचर ग्रुप के साथ जो उनके फ्यूचर ग्रुप है उसका, उसको अगर आप देखें मोटा मोटी तौर पे जो मतलब रिलायंस इंडस्ट्री है उसने यहाँ पर उसको एक्वायर कर लिया है, ठीक है। तो मोटा मोटी आपको ये समझना होगा। तो और एक स्वैप रेशियो भी यहाँ पर आएगा, तो वो सारा कुछ यहाँ पर आप एक बार खुद से जाकर देख लीजिएगा। तो मैं आपको इतना कहना चाहूँगा, अगर किसी छोटी कंपनी को किसी बड़ी कंपनी ने कंपनी ने यहाँ पर एक्वायर कर लिया है तो आपको अलर्ट हो जाना चाहिए, ठीक है। आपको ज़्यादा लालच नहीं रखना चाहिए, बाकी आपकी मर्ज़ी, पैसा आपका है। मैं बस आपको इतना समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि इस कंपनी में निवेश करके क्या फ़ायदा, जो कंपनी बराबर से अगर आप देखें तो एक डाउन ट्रेड में है। तो सबसे पहले आपको मैं इतना एक सवाल पूछना चाहूँगा, क्या आपने फ्यूचर ग्रुप के कोई भी स्टॉक में क्या आपने अपना कोर पोर्टफोलियो बनाने के पर्पज़ से इस स्टॉक में इन्वेस्ट किया था? अगर आपने ये किया था तो आपने बहुत बड़ी गलती की थी। और मैं स्पेशली अगर सब मेरे से पूछे तो मैं इन ग्रुप का फ्यूचर ग्रुप के स्टॉक को ज़्यादा ट्रैक नहीं करता हूँ, लेकिन अगर आप देखें एक छटपटाहट मुझको देखने को मिला है, एक छटपटाहट मुझको देखने को मिला है कि लोग निकल जाने के लिए, इन स्टॉक से निकलने के लिए तड़प रहे हैं, लेकिन स्टॉक सर्किट लगा दे रहा है नीचे की तरफ, लोअर सर्किट लगा दे रहा है, लोग निकल नहीं पा रहे हैं। और सर्किट लेवल की बात करें तो पाँच परसेंट का सर्किट है और कुछ एक स्टॉक में इनके ग्रुप के बीस परसेंट तक का भी सर्किट है। तो मैं आपको इतना कहना चाहूँगा, देखिए फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा पैनिक मत कीजिए। आपने अगर अच्छी तरह से रिसर्च किया होगा तो आज आप लॉस में नहीं होंगे, आपने सही टाइम पे स्टॉक को पकड़ा होगा। लेकिन अगर आपने यहाँ पर लालच में आकर, लालच में आकर अगर आपने यहाँ पर स्टॉक को खरीदारी की है तो आपने गलत किया है। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको एक एग्जाम्पल देना चाहूँगा, मैं मेरी पर्सनल लाइफ की एक एग्जाम्पल आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, स्टॉक मार्केट के ही एक एग्जाम्पल। मेरा एक दोस्त हुआ करता था, तो उसने एक बार <clears throat> उसने एक बार मेरे से बोला कि भाई ये स्टॉक खरीद ले, ये स्टॉक खरीद ले और स्टॉक में मतलब चार्ट अच्छा दिखाई दे रहा है, अप ट्रेंड में है, स्टॉक में पैसा बन जाएगा। लेकिन सेंटिमेंट मुझको बता रहा था कि स्टॉक नीचे जा सकता है, सेंटिमेंट बता रहा था, लेकिन चार्ट बहुत अच्छा था, ठीक है, चार्ट बहुत अच्छा था। तो उस वक्त क्या हुआ, तो मैंने मतलब उसको अवॉइड कर दिया, ठीक है, मैंने उसको अवॉइड कर दिया। और क्या किया, मतलब वो स्टॉक ऊपर चला गया, सेंटीमेंट वगैरह वो सारा कुछ जो था वो मतलब उतना इफेक्ट नहीं कर पाया, चार्ट के ऊपर बेसिस के ऊपर चलते देखते हुए वो स्टॉक ऊपर चला गया। मुझको बहुत ज़्यादा दुख हुआ कि भाई मैं तूने सही बोला था कि मैंने क्यों तेरी बात नहीं मानी। लेकिन कुछ दिन बाद उसने एक बार और बोला कि भाई देख ये स्टॉक में से यहाँ पर तुझको निकल जाना चाहिए, ठीक है, स्टॉक में से तुझको निकल जाना चाहिए, ये स्टॉक यहाँ पर से मतलब अच्छा रिटर्न नहीं दे पाएगा, मुझको जो लगता है ये स्टॉक अच्छा रिटर्न नहीं दे पाएगा। तो मैंने कहा ठीक है देखते हैं क्या कुछ होता है। एक स्टॉप लॉस मैंने यहाँ पर लगाया और बैठ गया, ठीक है। तो वो मतलब स्टॉक जो था वो ऊपर चला गया, वो गलत हो गया, ठीक है। दोबारा से दोबारा से कुछ दिन बाद उसने मुझको फिर से बोला कि भाई ये स्टॉक खरीद ले पैसा बन जाएगा, ठीक है, ये स्टॉक खरीद ले पैसा बन जाएगा, ठीक है। मैंने उस बार मतलब कैजुअली लेके उसको मतलब उस स्टॉक में उसकी बात सुनकर मतलब वो भी मतलब टेक्निकल बहुत ज़्यादा यहाँ पर मतलब रिसर्च करता रहता है, तो मैंने सोचा ठीक है चल देख लेते हैं, एक बार तेरी बात सुन के देख लेते हैं। और मैंने देखा मतलब मान कर चलिए उस बार उस बार किसी दोस्त की बात सुनकर मुझको जो लॉस हुआ उस लॉस को मैं आज भी नहीं भूल सकता। मतलब छोटा सा अमाउंट ही है, मतलब बहुत ज़्यादा हम लोग मतलब बहुत बड़े कोई इन्वेस्टर नहीं है, छोटा सा छोटा मोटा ट्रेड करते हैं और बहुत ही छोटे इन्वेस्टर है, बहुत ही छोटे इन्वेस्टर है, बहुत मतलब रिटेल इन्वेस्टर के जो मतलब जो बिलो प्रोबेटी लाइन जिसको कहते हैं ना, जो, जो सबसे नीचे वाला लाइन है उस लाइन में हम लोग आते हैं। तो यहाँ पर बात करें तो उस वक्त मुझको एक ऐसा मतलब मैंने सोच लिया कि कभी भी ज़िंदगी में कभी भी ज़िंदगी में कभी भी लालच नहीं करूँगा, कम से कम किसी को देख के, किसी को देख के कम से कम लालच नहीं करूँगा, किसी की बात सुनकर कम से कम यहाँ पर लालच नहीं करूँगा, ठीक है। तो उसके बाद से मान कर चलिए वो चाहे कितना भी बड़ा एनालिस्ट हो, कितना भी बड़ा एक्सपर्ट हो स्टॉक मार्केट का, वो कोई भी हो, वो कोई भी हो, अगर मुझको ठीक नहीं लगता तो मैं उस कंपनी में निवेश ही नहीं करता। मुझको अगर ठीक नहीं लगता तो मैं उस कंपनी में निवेश ही नहीं करता। हाँ मैं गलत हुआ, मैं गलत हुआ तो मेरी नॉलेज बढ़ेगी, मैं गलत हुआ तो मेरी नॉलेज बढ़ेगी। अगर मैंने किसी के बोलने से अगर मैंने यहाँ पर निवेश किया या फिर मैंने एग्जिट किया तो मेरी बेवकूफ़ी बढ़ेगी, ठीक है। तो बेवकूफ़ी बढ़ाना चाहते हैं या फिर नॉलेज बढ़ाना चाहते हैं। अगर आपने यहाँ पर सारा कुछ देख के निवेश किया है तो आपको कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है, आपने ठीक ठाक यहाँ पर डिसीजन लिया होगा। लेकिन अगर आपने किसी की बात सुनकर लालच में आकर कुछ भी यहाँ पर किया है तो एक बार रिसर्च कीजिए, एनालाइज कीजिए। और ये डील जो है ये रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के लिए बहुत अच्छा है, Reliance Retail के लिए बहुत अच्छा है, लेकिन मुझको नहीं लगता ये Future Group के जो स्टॉक्स है इनको बहुत ज़्यादा कुछ यहाँ पर फ़ायदा दे के जा सकती है, कम से कम स्टॉक प्राइस के ऊपर। और बाकी तो आपकी मर्जी है, लेकिन यहाँ पर अगर आप देखें जो पाँच साल मतलब मैक्सिमम चार्ट अगर आप देखें दो हज़ार तेरह से लेकर दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार बीस, मतलब सात साल आठ साल के अंदर अंदर क्या कुछ यहाँ पर देखने को मिला। स्टॉक का जो रिटर्न देखे तो वो लगभग लगभग ग्यारह परसेंट तक पहुँच चुका है। तो मतलब सात साल आठ साल में कोई स्टॉक अगर आपको ग्यारह परसेंट का रिटर्न दे रहा है तो मतलब कुछ कुछ मायने नहीं रखता मुझको, ठीक है। वहाँ पर कम से कम कोर investment के लिए तो कोई मायने नहीं रखता। और अगर आप यहाँ पर चाहते हैं कि स्टॉक मार्केट में आया हूँ, देख लेते हैं, रिस्क लेके देख लेते हैं, रिस्क लेके देख लेते हैं, एक बार इसमें रिस्क लिया, एक बार उसमें रिस्क लिया, देखिए भाई आपने जहाँ पर एंट्री की है ना वो अगर रिलायंस इंडस्ट्रीज़ भी हुआ, इंडिया की number one company Reliance Industries भी हुआ, अगर आपने उसका भी स्टॉक खरीदा है तो आपने रिस्क लिया है, क्योंकि ये स्टॉक मार्केट है। यहाँ पर पूरा का पूरा यहाँ पर जो सिस्टम है वो रिस्की जगह है, ठीक है। यहाँ पर आपका पैसा जो है वो पैसा अगर आप चाहते हैं कि मैं इस पैसे से आज मैंने यहाँ पर इन्वेस्ट कर दिया, एक साल बाद मैं इस पैसे से बाइक खरीद लूँगा, मैं इस पैसे से एक फ़ोन खरीद लूँगा, मैं इस पैसे से मतलब एक प्रॉपर्टी खरीद लूँगा, ये अगर आपने सपना देखना शुरू किया ना तो हो सकता है आपका सपना कभी पूरा ना हो, या फिर हो सकता है जो आपने सपना देखा वो सपना दस गुना बड़ा हो जाए। तो सपना यहाँ पर मतलब आपका सपना एक पर्टिकुलर टाइम के ऊपर आकर एक शॉर्ट टर्म में पूरा हो जाएगा, ये सोचना गलत है। और कम से कम रिस्क लेने के लिए, रिस्क लेने के लिए स्टॉक मार्केट में कोई छोटे या फिर मंझे वाले स्टॉक में कम से कम कभी भी यहाँ पर रिस्क मत लेने चाहिए, ठीक है। लालच जितना हो सके कम कीजिए, लालच मत रखिए ही मत स्टॉक मार्केट में, लालच मत रखिए। स्टॉक मार्केट में आप आए हैं, आपके पास मतलब अगर सरप्लस पैसा है, कुछ ज़्यादा पैसा है, आपने सेफ INVESTMENT करके रखा है, उसके बाद आप स्टॉक मार्केट में आए हैं तो ठीक है। उसके बाद अगर आप चाहते हैं कि कुछ अच्छी कंपनी का स्टॉक यहाँ पर अच्छे लॉन्ग टर्म के लिए रखना चाहते हैं तो वो तो एक बहुत ही बेहतरीन स्ट्रेटजी है। बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटजी अपना ये एसआईपी मोड में पैसे लगाइए, ठीक ठाक है। लेकिन अगर आप मार्केट में आए हैं, मार्केट में आप पहली बार आए हैं, पहली बार आने के बाद यहाँ पर देखिए आपको एक बार दो बार यहाँ पर छोटा मोटा प्रॉफिट हो गया, शॉर्ट टर्म में एक दो महीने में प्रॉफिट हो गया, और आपने सोचा कि मैं मास्टर बन गया हूँ स्टॉक मार्केट का, मैं तो जिस स्टॉक को छूऊंगा, मतलब जिस स्टॉक में निवेश करूँगा वो स्टॉक तो मतलब ऐसे वैसे बहुत ऊपर चला जाएगा। देखिए भाई, आपकी पूंजी कितनी है, आप कौन है, आप एक रिटेल इन्वेस्टर है। आप अगर रिस्क लेने आएंगे ना तो पैसा गवा कर बैठ जाएंगे। मैंने वीडियो के टाइटल में, थंबनेल में अगर आपने देखा तो वीडियो ज़रूर देखिए, अगर बर्बाद नहीं होना चाहते तो। यही वो बात है जो आपको यहाँ पर बर्बाद करने के लिए काफ़ी है। रिस्की स्टॉक में कम से कम यहाँ पर रिस्क लेने के लिए, खेलने के लिए, इसको कहते हैं ना, इसको खेल, कहते हैं खेलने के लिए स्टॉक मार्केट में खेलने की कोशिश मत कीजिए, कसम से आप आउट हो जाएंगे, आप आउट हो जाएंगे। यहाँ पर स्टॉक मार्केट आप, मार्केट आपको आउट कर देगा, ठीक है। कम से कम खेलने की कोशिश मत कीजिए और मार्केट के साथ रहिए। मार्केट में अच्छी कंपनियों को देखिए, समझिए, रोज़ रिसर्च कीजिए, स्टॉक का फंडामेंटल एनालाइज कीजिए। टेक्निकल अगर आप सीखना चाहते हो वो भी टेक्निकल सीखिए, लेकिन खुद से सीखिए। मैं आपको इतना कहना चाहूँगा, अगर आप गलत हुए तो आपकी नॉलेज बढ़ गई, लेकिन आपने अगर किसी और की बात सुनकर अगर आप यहाँ पर गलत हुए तो आप, आपकी बेवकूफ़ी बढ़ेगी। बात को यहाँ पर नोट कर लीजिएगा। तो खुद से सीखिए, रिसर्च कीजिए, डाटा अवेलेबल है, डाटा अवेलेबल है इंटरनेट के ऊपर, देखिए, जाइए, सर्च कीजिए, समझिए, पढ़िए, अच्छी अच्छी किताबें पढ़िए, लोगों की जो मतलब बड़े-बड़े जो इन्वेस्टर है उनकी, उनके थॉट्स को समझिए, पढ़िए उनको, उनकी मतलब जो आत्मकथा है उनको पढ़िए। और जल्दबाजी मत कीजिए, कम से कम जल्दबाजी मत कीजिए कि मार्केट तो भाग जा रहा है। डाउ जोन्स को देखिए आज की डेट में, यहाँ पर तीन सितंबर दो हज़ार बीस की बात कर रहा हूँ, जिन लोगों ने सोचा कि डाउ तो यहाँ पर से मतलब तीस हज़ार तक चला जाएगा, तो वो देखिए डाउ जोन्स कहाँ पर है आज की डेट में। करेक्शन तो हुआ ना, करेक्शन का वेट भी मत कीजिए और लालच भी मत कीजिए बहुत ज़्यादा।
धीरे धीरे यहाँ पर आपको काम करना है। अगर आप लॉन्ग टर्म तक, लॉन्ग टर्म लॉन्ग टर्म की बात करते हैं ना लोग कि लॉन्ग टर्म में पैसा बनता है, लॉन्ग टर्म में पैसा बनता है, अगर आप लंबी अवधि तक टिकना चाहते हैं, अगर आप यहाँ पर इन्वेस्टेड, स्टे इन्वेस्टेड रहना चाहते हैं, तो आपको धीरे धीरे आगे बढ़ना होगा। ये बाज़ार, ये स्टॉक मार्केट, ये शेयर बाज़ार चीज़ ही कुछ ऐसा है, यहाँ पर जल्दबाजी करने जाएंगे मार्केट जल्दी निकाल देगा। तो Future Group की मैं बात कर रहा था, तो मतलब देखिए एक बार समझिए और रिलायंस इंडस्ट्रीज़ में निवेश कीजिए, रिलायंस इंडस्ट्रीज़ में निवेश कीजिए, वो आपके लिए बेहतर होगा। बाकी पैसा आपका है, Future Group के स्टॉक में अगर आप इन्वेस्टेड रहना चाहते हैं तो आपकी मर्ज़ी। स्टॉप लॉसेस का ध्यान रखिए। ज़्यादा कुछ नहीं कहना चाहूँगा फ्रेंड्स, मतलब कुछ कहने को नहीं रहा है अभी तक। और हर रोज़ आपको मैं बोलता हूँ कि अच्छी कंपनी में निवेश कीजिए, अच्छी कंपनी में निवेश कीजिए, और आप आते हैं, सर्च करते हैं, वीडियो देखते हैं, लेकिन फ़ायदा क्या होता है? दोबारा से वही मार्केट खुलने के बाद कौन से स्टॉक में हो रहा है यहाँ पर ज़्यादा मूवमेंट देखने की कोशिश करते हैं। देखिए, समझिए। हाँ, वीडियो अगर अच्छा लगा तो फ्रेंड्स लाइक ज़रूर करना, कुछ समझ में आया डिस्कस कीजिए, कुछ पूछना चाहते हैं। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके रखिए। आपको मोटिवेट करने की भी कोशिश करता हूँ, अच्छे स्टॉक भी आपको यहाँ पर बताता हूँ, कैसे पोर्टफोलियो बनाते हैं वो भी मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। फंडामेंटल एनालिसिस के ऊपर भी डिस्कशन होती है, रिजल्ट वगैरह सारा कुछ, बैलेंस शीट, हर वो चीज़ आपके लिए यहाँ पर अवेलेबल है जो आपको यहाँ पर लंबी अवधि के निवेश के लिए ज़रूरत होती है। तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करके रखिए। Thank you friends, जय हिंद।